Hey friend, welcome back to Parizaad boutique from Ruby Kamboj. आज हम आपके लिए लेकर आए ब्यूटीफुल से latkan. उसके लिए हमने वेस्ट पड़ी बुकरम जो नेक से बच जाती है उसको जो रख के रखते हैं उससे हम latkan वगैरह कुछ भी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। तो हमने कर ली है हार्ट शेप में ड्रॉ, और हार्ट शेप में ड्रॉ करने के बाद हमने इसकी कर दी है कटिंग। कटिंग करने के बाद ये देख सकते हैं कितनी प्यारी हट जो है हमारी बनकर आई है। अब हम फैब्रिक लेंगे। हमने वेलवेट का फैब्रिक लिया है, आप कोई भी फैब्रिक ले सकते हैं। कंट्रास्ट के अकॉर्डिंग हमने वेलवेट का फैब्रिक लिया है और उसके चारों तरफ से डबल में जो फैब्रिक रखा हुआ है और इसे कर दिया है कट। कट करने के बाद हम इसे अंदर से इस पर एक सिलाई चलाएंगे। बुकरम के ऊपर ऊपर सिलाई चलानी है किनारे किनारे पर, क्योंकि हमें ये अंदर से कट करके पलटना है। बिल्कुल कोने कोने को ध्यान से रखते हुए हम इस पर सिलाई चला रहे हैं। फ्रेंड्स, अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अब हम इसे अंदर से कर देंगे कट। ये फैब्रिक जो है डबल फोल्ड में है। इसकी हमने सारे की कटिंग करने के बाद इसमें हमने कोने कोने पर जो है टक लगाकर इसे पलटना है। ये हमने इसे पलट दिया और इस पर एक दाब की सिलाई चलाते हुए जिससे अच्छे से बैठ जाए, ये अच्छे से सेट हो जाएगा। एक पैर की सिलाई चला देनी है। अब हम बैक साइड से इसे, जिस साइड से बुकरम है उस साइड से हम इसे कपड़े को ऐसे बुकरम के साथ साथ ही इस पर एक सिलाई चलाते जाएंगे। कॉर्नर पर हमें कट कर देना है। और अब हम जो ऊपर का पार्ट है उस पर जो है सुई धागे से हाथ से ही इसे हम अटैच करेंगे, सारे को फोल्ड करते जाएंगे और अटैच करते जाएंगे। उसके बाद इसे हल्का कच्चा करने के बाद आप चाहे तो इस पर मशीन चला सकते हैं फिनिशिंग से और उसे निकाल सकते हैं। और अब हम इस पर कर रहे हैं डोरी वगैरह, आप कोई भी पेस्ट पहले भी कर सकते हैं, मैं अब कर रही हूँ क्योंकि ये हमारे तो मैंने इसमें पल्स का काम देना है तो पल्स के नीचे आएगी, आप पहले ही इसे अंदर डाल लें। ये मेरे माइंड से स्लिप हो गई थी तो मैंने अब डाली है। अब हम बना रहे हैं इसमें हमने जो आप कोई भी मतलब लुक दे सकते हैं। मैं इसे पल्स के साथ, वाइट पल्स के साथ देख सकते हैं। हाँ, इसके साथ हम इसे वर्क देंगे। हमने इसके दोनों साइड में जो हैंगिंग करके ऊपर से इसे सुई से अब हम इसमें सारे पल्स ऐड कर देंगे।
ज़्यादा लंबा ना करते हुए वीडियो को हम आपको इसमें पल्स लगाते हुए ही दिखा देंगे। ये हमने पल्स जो है ऐसे ऐड करने हैं दोनों कॉर्नर पर अटैच करते हुए ऊपर से भी। और अब हम इसके बीच में लगानी है एक हैंगिंग में। ये देख सकते हैं हमने ट्रायंगुलर जो हमने ये बना ली है छोटी सी लुप्स और इसे निकाल कर और ये सेंटर में कर दी है अटैच। और ये लुप्स जो है हमने कैसे बनाई है हम आपको दिखाते हैं। ये हमने जो है स्क्वायर जैसे फैब्रिक लेना है और ये ट्रायंगुलर में हमने ले लिया है और अब इसे ऐसे सिलाई करके हमने उल्टा करके निकाल के ऐसे लगाई थी ये। और ये देख सकते हैं हमारे ब्यूटीफुल सी हट शेप के latkan जो है तैयार हैं, बिल्कुल न्यू लुक है और न्यू लेटेस्ट डिज़ाइन है। बहुत ही प्यारा न्यू ट्रेंडी लुक के साथ ये हट शेप में आपको latkan जो है ऐसे बनानी है। Thank you.